इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने किसी भी जियो फ़ोन में अगर आपके पास इस तरीके का बटन वाला जियो फ़ोन है तो इसमें कॉल की सेटिंग्स किस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको कॉल की सेटिंग्स करने के लिए क्या करना है, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग्स है ये कॉल की, तो ध्यान से देखिए। सबसे पहले आप इस बटन को क्लिक कीजिए बीच के, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे इस तरीके से करना है बटन से, आपको यहाँ पर सेटिंग्स का ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पर इसे क्लिक करके ओपन कर लें। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, स्क्रॉल करना है नीचे, नीचे वाला बटन दबा के आपको यहाँ पर ये कॉलिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है, तो इसे क्लिक करके ओपन कर लें। सबसे पहले आपको ऊपर मिलता है Call waiting का ऑप्शन। Call waiting बेसिकली अगर आप इसे क्लिक करके इसे ओपन करते हैं, Call waiting का मतलब होता क्या है, अगर आप फ़ोन पे किसी से बात कर रहे हैं और उसी वक्त आपको कोई दूसरा इंसान कॉल करता है, तो अगर आप यहाँ पर Call waiting इनेबल कर देंगे तो सामने वाले को सुनाई देगा कि अभी ये नंबर किसी और से बिजी है, किसी और से बात कर रहा है, कृपया वेट करें थोड़ी देर के लिए, ठीक है। ऐसा वो लेडीज़ जो बोलती है वैसा बोलेगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ से बैक आते हैं, यहाँ पर आपको कॉलर आईडी दिख जाती है, कॉलर आईडी का ऑप्शन, और यहाँ आप कॉल फॉरवर्डिंग का ऑप्शन देख सकते हैं। कॉल फॉरवर्डिंग का मतलब बेसिकली होता क्या है, अगर आप कॉल फॉरवर्ड करना चाहते हैं अपने, अपने फ़ोन को किसी और के नंबर पर फॉरवर्ड करना चाहते हैं, यानी कि जैसे किसी का नंबर आपको आता है आपके फ़ोन में, पर अगर आप चाहते हैं कि वो किसी और के फ़ोन में जाए, तो आप यहाँ पर वो नंबर डाल दें, तो अब जब भी कोई आपको फ़ोन करेगा वो सामने वाले के फ़ोन में जाएगा कॉल। इसी तरीके से कॉल बैरिंग यहाँ पर आपको दिखता है। तो कॉल बैरिंग क्या होता है, कॉल बैरिंग का मतलब बेसिकली होता है आप सारी कॉल को बंद कर सकते हैं, यानी कि कोई भी आपको यहाँ से कॉल कर ही नहीं पाएगा अगर आपने कॉल बैरिंग लगा ली। इंटरनेशनल भी लगा सकते हैं और आप लोकल भी लगा सकते हैं। इसके बाद फिक्स डायलिंग नंबर होता है, इतना काम का नहीं होता है। और एंड में यहाँ पर होता है Sim manager. Sim manager basically क्या होता है, आप अपने सिम कार्ड में पासवर्ड लगा सकते हैं जिससे आपका डेटा कोई भी बिना आपकी मर्जी के ऑन नहीं कर पाएगा, कॉल आपके मर्जी के बिना नहीं लगा पाएगा। बेसिकली सिम कार्ड का मतलब यही होता है, सिम कार्ड सिक्योरिटी का मतलब यही होता है। अब बहुत से लोग मुझसे पूछते हैं कि जियो के फ़ोन में उन्हें ब्लैक लिस्ट दिखती नहीं है, कॉलिंग में जो आप ब्लैक लिस्ट होती है हर फ़ोन में वो नहीं दिखती है, तो यहाँ पर मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो इसके लिए देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर कॉन्टैक्ट्स में आना है, ठीक है, ओके करें, कॉन्टैक्ट खोल ले। अब आपको यहाँ पर इस तरीके से नीचे आना है, नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, तो इस बटन से इसे ओपन कर लेना है। अब आपको क्या करना है, वापस से नीचे आना है।
और यहाँ आप सेटिंग्स देख पाएंगे, इसे क्लिक करके इसे ओपन कर लें। इसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाएं तो यहाँ आप देख पाएंगे ब्लॉक कॉन्टैक्ट, जो आपने कॉन्टैक्ट ब्लॉक किए हैं वो सारे यहाँ पर आते हैं। इसे क्लिक कर लेंगे तो आपको यहाँ पर आपके सारे ब्लॉक कॉन्टैक्ट्स नज़र आ जाएंगे। तो यही होती है कुछ इंपॉर्टेंट कॉल सेटिंग्स, आप भी इसे कर सकते हैं।